तो हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं atomic number, mass number, isotope और isobars, जो कि chemistry as well as physics का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको ये टॉपिक समझाऊं, आपके लिए बेहद जानना ज़रूरी है कि atom, molecule, electron, proton और neutron क्या होता है। तो उसके लिए मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो प्लीज़ पहले वो चेक कर ले। अगर वो वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो देखने का कोई मतलब नहीं है।
कि जिस तरह जितना दिख जाए उतना आकाश है, जितना बाहों में आ जाए उतना संसार है, उसी तरह से जितना आप सोचेंगे ना, सिर्फ उतना ही आपको मिलेगा। इसलिए जिंदगी में बहुत जरूरी है कि बड़ा सोचें।
तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले atom वाले वीडियो का रिकैप कर लेते हैं। तो देखिए, atom में तीन चीजें होती है, electron, proton और neutron, जिसमें electron नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल होता है और proton पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल होता है और neutron जिसमें कोई चार्ज नहीं होता है। इतना आप सब लोग जानते होंगे। अब बात करते हैं atomic number की। atomic number क्या होता है, इसको जानने से पहले atomic number क्यों बनाया गया ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, जब साइंटिस्ट लोग रिसर्च कर रहे थे या फिर डिस्कवरी कर रहे थे, तब उनको बहुत सारे एटम्स मिले या फिर एलिमेंट्स मिले। अब उनके सामने ये क्वेश्चन उठ रहा था कि इन सब एलिमेंट्स को हम पहचाने कैसे। जिस प्रकार हम जो इंसान होते हैं उन सब का नाम इंसान नहीं होता है, बल्कि अलग-अलग नाम होता है सब। क्यों होता है? क्योंकि सबको पहचान सके। वैसे ही एटम्स का भी या फिर एलिमेंट्स का भी अलग-अलग नाम होता है, क्योंकि हम, हम उनको पहचान सके। तो वैसे ही साइंटिस्ट लोगों ने भी रिसर्च की और अलग-अलग एटम्स जैसे ही मिलते गए वैसे वैसे उनका नाम भी देते गए और उनके proton के नंबर के हिसाब से वे पीरियोडिक टेबल में उन्होंने अरेंज कर दिया। तो ये था क्यों। अब आता है क्वेश्चन क्या, क्या होता है atomic number. जैसा कि मैंने बताया कि atom के अंदर तीन चीजें होती है, electron, proton और neutron. तो जो electron होता है वो इसके ऑर्बिट में घूमता है, यानी कि शेल में बाहरी तरफ घूमता है। जो proton और neutron होता है वो न्यूक्लियस में होते हैं। तो इन तीनों में से हमको पकड़ना है proton को। जो भी नंबर proton का होगा वही नंबर atomic number कहलाएगा। यानी कि हाइड्रोजन का atomic number अगर वन है तो इसमें proton भी एक होगा। हीलियम का अगर टू है तो इसमें proton भी टू होंगे। proton कभी नहीं चेंज होता है, किसी भी एलिमेंट का proton कभी भी चेंज नहीं होता है। तो ये था कॉन्सेप्ट। अब अगर डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन क्या होगी, तो देखिए, the number of proton present in a nucleus of an atom is called as atomic number. Clear है? ठीक है।
अब कुछ लोग यहाँ पे बताते हैं कि electron की संख्या भी उतनी ही होती है, लेकिन मैं यहाँ पे कुछ कहना चाहूंगा कि वो कब इक्वल होता है। तो देखो, जब भी Atom न्यूट्रल होता है तब electron की संख्या और proton की संख्या सेम होती है और atomic number भी वही होता है। न्यूट्रल का मतलब, इसका मतलब होता है कि जैसे सोडियम का एलिमेंट ले ले Na, उसके ऊपर अगर प्लस लगा हुआ होता है या फिर माइनस लगा हो तब उसके electron और proton सेम नहीं होंगे। न्यूट्रल होना चाहिए, यानी कि उस पर कोई भी चार्ज नहीं होना चाहिए, तब दोनों सेम होंगे। लास्ट में मैं इनके एग्जाम्पल्स दूंगा और थोड़े बहुत प्रैक्टिस क्वेश्चन भी दूंगा, तो लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए अब बात करते हैं mass number की। यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन है। बच्चे समझते हैं कि atomic mass और mass number एक ही होता है, लेकिन दोनों में थोड़ा अंतर होता है। हमारे यहाँ पे सिर्फ mass number ही यूज में आता है, atomic mass थोड़ा सा कम यूज में आता है, इसलिए हम पढ़ेंगे mass number. तो जैसे मैंने बताया कि न्यूक्लियस में दो चीजें होती हैं, एक proton और एक neutron. जब इन दोनों को ऐड कर दिया जाता है, यानी कि प्लस कर दिया जाता है, तब वो कहलाता है mass number. एकदम सिंपल सी टर्म है। तो इसकी डेफिनेशन क्या बनेगी कि the number of proton and the number of neutron present in the nucleus is called the mass number, जो कि Atom के ऊपर लिखा जाता है, और जो atomic number है वो Atom के नीचे लिखा जाता है। अब हम लोग बात करेंगे isotope और isobars, जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। I think अभी तक आपको बहुत ही मजा आया होगा।
काश हर हिंदुस्तानी के दिल में जलती हुई लौ को पर लग जाएं और उस लौ की परवाज से सारा आसमान रोशन हो जाए।
यहाँ पर आप लोगों के लिए एक छोटी सी एडवाइस है। एडवाइस ये है कि आपको लाइक नहीं करना हो तो मत करो, सब्सक्राइब नहीं करना हो तो मत करो, लेकिन comment जरूर करो कि आपको अगला video किस टॉपिक पर चाहिए, जिससे मुझे भी इंस्पिरेशन मिले। तो चलिए टॉपिक पर आते हैं। तो पहला isotope से स्टार्ट करते हैं। इसको एक एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। जैसे कि मैं एग्जाम्पल लेता हूँ कार्बन का। कार्बन के तीन isotope होते हैं, कार्बन 12, कार्बन 13 और कार्बन 14, जिसमें कि जो 12 वाला होता है उसमें 6 proton और 6 neutron होता है, यानी कि टोटल कितना हुआ 12। मैंने एक बात बोली थी कि atomic number यानी कि नंबर ऑफ proton, और ये कभी भी चेंज नहीं होता है किसी भी Atom का। तो कार्बन 13 में 6 proton 7 neutron, कार्बन 14 में 6 proton प्लस 8 neutron. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जिसका भी atomic number सेम हो लेकिन mass number अलग अलग हो। mass number का मतलब टोटल वैल्यू, टोटल वैल्यू यानी proton प्लस neutron. तो बताओ डेफिनेशन क्या बन जाएगी? डेफिनेशन बनेगी कि the atom in which same number of proton या फिर atomic number but the mass number is different is called as isotope. इसके एग्जाम्पल होते हैं जैसे कि हाइड्रोजन का ले लो one H one, one H two, one H three, वैसे ही क्लोरीन का ले लो seventeen chlorine thirty five, seventeen chlorine thirty seven. तो ये दो एग्जाम्पल थे। अब बात करते हैं isobars की। इसमें जस्ट उल्टा होता है, isotope का उल्टा। isotope में क्या था कि अलग-अलग mass number था और सेम atomic number था, और इसमें क्या हो जाएगा, सेम mass number होगा और अलग-अलग atomic number होगा। अब आपके मन में एक डाउट आएगा जो कि बहुत बड़ा डाउट है। ये डाउट होगा कि atomic number अलग-अलग कैसे हो सकता है, क्योंकि proton तो कभी चेंज नहीं होता है। तो देखो इसको मैं कंक्वेयर करता हूँ कैसे। तो हम यहाँ पे एलिमेंट ही अलग-अलग ले रहे हैं, सेम एलिमेंट नहीं है इस बार। isotope में सेम एलिमेंट लेते हैं, लेकिन इस बार एलिमेंट ही अलग-अलग होता है। एलिमेंट ही अगर अलग-अलग लेंगे तो atomic number भी अलग होगा और proton भी अलग होगा। जैसे कि एग्जांपल से समझाता हूँ। यहाँ पर हम, यहाँ पर हम दो एलिमेंट लेते हैं, कैल्शियम और आर्गन। कैल्शियम का atomic number 20 होता है और आर्गन का atomic number 18 होता है, लेकिन इनका जो mass number है वो सेम होता है 40 और 40। तो अब मेरे ख्याल से आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि हम इसमें एलिमेंट ही अलग-अलग ले लेते हैं, इसलिए atomic number बदल जाता है। आपको अब प्रैक्टिस के लिए मैं तीन एग्जाम्पल दे रहा हूँ जिसका आंसर आपको comment बॉक्स में लिखना है और यही आपके लिए फीस है। और अगर अच्छा लगे तो शेयर कर दिया करो। और अंत में धन्यवाद।